और यह राज़ारी बुपाल के तात्या चूप स्टीडिये में बुद्वार को पैरिस ओलम्पिक और पैरा ओलम्पिक में चमक बिकेरने वाले किलाडियों को सम्मानित किया गया मुकिमंत्री जौक्चु मोहन यादव ने उत्कृष्ट खिलाडियों को न्युक्ति पत्र प्रदाई समारों में औलम्पिक और पैरा ओलम्पिक को पदक विजिताओं का सम्मान किया कारिकरम में उज्जैन की मलखम खिलाडी राजवीर सिंग को भी सम्मानित किया गया माधी टीवी से खास बाच्रीत में राजवीर सिंग ने कहा कि मलखम खिल मिट्टी से जुड़ा हुआ है इसलिए हम सबसे पहले अपने मिट्टी का सम्मान करना चाहिए वही राजवीर के माने भी क्या कुछ कहा आई आपको सुनवाते हैं एक परिवार के लिए सबसे भाबुक कर देने वाला पल ये है जब मध्यप्रदेश के मुखमंत्री खिलाडियों का सम्मान करें जो खिलाडी प्रदेश और देश में जो नाम रोसन करते हैं उनका कैसा लग रहा मुखमंत्री के हाथों सम्मान हुए आपने सबसे पहले आके अपनी माँ का माता चाहिए बहुत अच्छा लग रहा है और सबकुछ उन्हीं की दुआ है और हमारे खेल में इससे ही सब सिखाया जाता है कि हमारा खेल जो है मिट्टी से जोड़ा हुआ है महाकाल की नगरी से आते हैं महाकाल का अशिरवाद रहा मुखमंत्री भी महाकाल के रहे आप बिल्कुल बेशक कि महाकाल का आशिरवाद सब पर बना हुआ है लग सब उनके बेटे हैं उनके परिवार के इससे हैं तो अफकोर्स उनका अशिरवाद था तभी जाके सब कुछ सफल हो पाया है आज मुखमंत्री झी भी हमारे जेन कहीं है तो महाकाल के अशिरवाद से बने माँ के लिए सब्सें भावद कर देने वाला चड़ है कि समयलों में अपना जीवन जी लिया है आज मेरा बच्च इस मुकाम पर पोज गया है समझ लो कि मेरा जीवन सफर हो चुका है महाकाल की नगरी से हम लोगे बच्चा मेरा मलकम सिखाता बच्चों को कोज भी हो गया है और इसको सरकारी नोकरी मिली है डाक्टर मोहने अदव म मंदरी जी के दोवारा वह भी उच्यन के हम भी उच्यन की ये बाबा महाकाल की बहुत बढ़ी कृपा है हमारों उपर इसी दिन का इंतजार था कि क्ते सालों का हो गया यह चोविस साल का हो गया है च Sn इंसान इत्ता हो जाता है जब उसका बेटा तरक्की करता है और इस मुकाम पे पहुसता है तस्वीर आपने यहाँ पे देखी कैमरामेन अर्वीन के साथ शबाना अनादी टीवी भोपाल अनादी टीवी से खास बात चीत में प्राच्री आदव ने पताया कि लोक निर्मान विभाग में मिलेकलर का पद उन्होंने लेने से इंकार कर दिया है प्राच्री ने बताया कि 2020 में विक्रम पुरुसकार के दौरान उन्हें डिप्टी कलेक्टर या डिएसपी का पद देने का आश्वासन दिया गया था भारत का नाम देश भर में उचा करने वाली प्राच्री यादो को आज मुख मंत्री ने अपने हाथों से सम्मान दिया इस वक्त हमारे साथ मौजूद है खुशी होती है एक तुनेस का नाम बढ़ाया सम्मान भी मिला लेकिन आपने जो करके दिखाया वो हर किसी के बस की बात भी जी बिलकुल मैं मैं अपने गेम में ऐसी पहली खिलाडी थी जो पहली बार वर्ल्ड कप में मेडल लाई थी पहली ऐसी खिलाडी थी जो एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल लाई थी पहली ऐसी खिलाडी है जिसको अरजुना वार्ड मिला था पहरा कैन नोइंग में एक्चिली मुझे 2020 में विक्रम अवर्ड मिला गया था तो उससे मुझे लोक निर्मान विवाग में कलर्क का दे रहे थे बट वो मैंने रिफ्यूस कर दिया था जो एशियन गेम्स और उलम्पिक में मेडल लाएंगे तो उनको डिप्टी कलेक्टर या डिएसपी के लेवल का जॉब दिया जाएगा तो मैंने इस वज़े से वो लेने से मना कर दिया था अब आगे की क्या planning रहेगी डेश का भी नाम प्रदेश का भी नाम उचा करना तो अब आगे और मेंद करने या गोड लाना तो उसके लिए क्या प्रचुनेंटली मेरा जो left आई है उसमें मेरा infection हो गया मेरा vision पूरा चला जया था पांच महीने से मैं proper practice नहीं कर पा रही थी का भी नहीं सकता है बट आई होग यह जल्दी से रिकवर हो और नेक्स जो पेरलंपिक्स है उसके लिए हम तैयारी करेंगे लोस एंजलेस के लिए जिस भी मुकाम पे हैं आपके पीछे बैक में अगर में चार नामों का जिक्र करूँ तो वो कौन को ले एक तो मेरे हस्बेंट ह जो मुझे हमेशा गेम में सपोर्ट करते हैं मेरे पापा हैं जिन्होंने मुझे यहां पे पुश्ट किया था जब रिष्टदार मना कर रहे थे क्या करेगी और कैसे करेगी तब वो मेरे पीछे कड़े थे मेरी बेहन जो आज इस दुनिया में नहीं है जन्वरी में वो खत जादा अच्छा रहेगा जैसा उन्होंने आपके साथ किया आपको वैसा व्यवार नहीं करना चाहिए तो सबसे मिल जूल के रहना चाहिए बहुत सब कामनाए प्राची हमारी आपको क्या भविस में मद्प्रदेश का और देश का नाम रोशन करें और आपकी उम्मीदे हैं जो डिप्टी कलेक्टर और डिएसपी बनने की वो भी सरकार जल से जल पूरा करें कैमरमेन अर्बिन के साथ शबाना अनाजी टीवी बोपार